नमस्कार प्रियजनों, आप देख रहे हैं BHU Pathshala. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चल रहा है मिशन काउंसलिंग CUET 2022, जिसमें हम लोग आपके लिए लेकर आए हैं 100 वीडियोज़। और इस 100 वीडियोज़ की सीरीज़ में आज जो वीडियो का टॉपिक है वो है BHU यानी काशी विश्वविद्यालय BA arts and social sciences में वो कौन सा कॉम्बिनेशन है, it means preference में वो कौन से सब्जेक्ट्स आपको लेने चाहिए जिससे आपको एक अच्छा फ्यूचर में कैरियर मिल सके। डैशबोर्ड पे आज जिसके मार्क्स के बेसिस पे, जिसके प्रेफरेंस के बेसिस पे मैं आपको बताने वाला हूँ, वो आपके 2022 CUET एग्जाम्स की टॉपर हैं, ध्यान दीजिएगा। और इनकी प्रेफरेंसेस के रेफरेंस पे मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन से सब्जेक्ट्स भरने चाहिए और कौन से सब्जेक्ट्स आपको नहीं भरने चाहिए। ध्यान दीजिएगा, मैं आपको ये भी बताऊंगा teaching purpose and research scholar बनने के लिए कौन से प्रेफरेंसेज लेने चाहिए, स्टेट पीसीएस और वनडे एग्जाम्स के लिए कौन से कॉम्बिनेशन लेने चाहिए। साथ में आपको मैं बताने वाला हूं कि यूपीएससी के लिए बेस्ट कॉम्बिनेशन क्या हो सकता है। ऐसे वीडियो यूट्यूब पे बहुत कम बनाए जाते हैं क्योंकि ऐसे वीडियोज़ बनाने के लिए खासा आपको एक्सपीरियंस होना पड़ेगा और नॉलेजेबल भी। सो प्लीज़ ऐसे वीडियोज़ को तो ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये आपके कैरियर से रिलेटेड है। और मैं आपको ये बता दूं कि ऐसे वीडियोज़ देखने के बाद आप अपने जो घर में बड़े हैं उनसे भी डिस्कस कीजिएगा कि सर ने ऐसा कुछ सजेस्ट किया था तो मेरे लिए क्या ये सही है या गलत है। और इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया वीडियोज़ मिलते नहीं हैं यूट्यूब पे इस टाइप के, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मतलब इन्फॉर्मेटिव है और बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल भी है। आपको जो ये डैशबोर्ड दिख रहा है ये BHU काउंसलिंग के एक स्टेप आगे का डैशबोर्ड है और जिन बच्चों के एरर आ रहे हैं उसके लिए मैं आज ऑफिस में बात करूंगा। होपफुली आपके एरर की प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी, वो हो जाएगी, उसके लिए परेशान मत होना। मुझे ही ये डैशबोर्ड ओपन करने में काफ़ी वक्त लगा है, कई बार ट्राई किया हूँ तब जाके ओपन हुआ है क्योंकि नेटवर्क प्रॉब्लम है। ये है preference entry, course allocation, hostel allocation. Course allocation and hostel allocation ये बात का प्रोसेस है। अभी जब आपका एडमिशन हो जाएगा उसके बाद, यानी कोर्स अलोकेशन एडमिशन का प्रोसेस है और हॉस्टल अलोकेशन जो है वो आफ्टर एडमिशन के बाद का प्रोसेस है। फर्स्ट हम लोग का है प्रेफरेंस एंट्री। प्रेफरेंस एंट्री जाने से पहले हम लोग देखते हैं कि इन्होंने नीचे क्या क्या भरा है। ये वो डैशबोर्ड का पोर्शन है जहाँ पे ये मेंशन है कि इन्होंने ये ये सब्जेक्ट्स के लिए अप्लाई किया था और इस सब्जेक्ट्स का इनका जो डॉक्यूमेंट अपलोड है वो कंप्लीट हो चुका है और प्रेफरेंस भी कंप्लीट हो चुका है। लेकिन ध्यान देना अभी प्रेफरेंस लॉक नहीं हुआ। प्रेफरेंस लॉक प्रोफेसर करते हैं, वो अभी जब आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद ये शो करेगा, फिर वेरिफिकेशन में आपका वेरीफाइड लिखाएगा और रिजल्ट में आपका डिक्लेयर्ड लिखाएगा। तो वो बाद का प्रोसेस है। ऊपर इनका देखो डैश डैश है, या, यानी BA के आर्ट्स में डैश डैश है, इसका मतलब इन्होंने BA की काउंसलिंग स्किप कर दी है क्योंकि इनको बहुत कॉन्फिडेंस है कि इनको सोशल में सीट मिल जाएगी। एक्चुअली इनका जो मार्क्स है वो 337 है, अपने आप में बहुत अच्छा मार्क्स है आउट ऑफ 400। तो चलिए हम लोग देखते हैं कि इन्होंने प्रेफरेंस में क्या फिलअप किया है। ओके, सबसे पहले हम लोग प्रेफरेंस एंट्री पर क्लिक करते हैं। थोड़ा सा वक्त लगेगा, ध्यान देना। BHU की का ये जो वेबसाइट है मुझे लगता है कि काफ़ी स्लो है बाकी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट के कंपैरिजन में, और मैं इसके लिए भी BHU प्रशासन को ज़रूर एक बार इन्फॉर्म करूंगा कि आपने वेबसाइट को ज़रूर एक बार चेक कराएं, क्योंकि आपके सब्जेक्ट्स वगैरह देखो ठीक से शो नहीं अब देखो यहाँ पे नहीं शो कर रहा है, ठीक है, लेकिन मैं अभी कई बार ट्राई करूँगा तो ये खुल जाएगा। ओके, मैं आपको पहले ही बताया था कई बार ट्राई करने पे ये ओपन हो रहा है, मेरे साथ भी ऐसा ही हो रहा है। Thank God कि देखो अभी डैशबोर्ड पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में दोनों में एलिजिबल दिखा रहा है, जिसका नॉट एलिजिबल दिखा रहा है उनके दो कंडीशंस है। पहला है या तो आपने वो रिलेटेड कोर्स के सब्जेक्ट्स नहीं चूज किए थे CUET में, दूसरा हो सकता है कि आप पेपर दिए हो और वो अपडेट ना हुआ हो, यानी जो यूनिवर्सिटी को एनटीए ने डिटेल भेजा है वो डिटेल में आपका मार्क्स चढ़ा ही ना हो, ऐसा सीन हो सकता है। सो प्लीज़ आप अपना देख लेना कि आपका क्या सीन है। अब मैं देखता हूँ कि इनकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में क्या है। इंग्लिश में इनका 180 है, ध्यान दीजिएगा, और जनरल टेस्ट में 247 है, अपने आप में बहुत अच्छा मार्क्स है, 337। यहीं पे मुझे याद आ रहा है कि BHU पाठशाला का कोर्स स्टार्ट हो चुका है, जिनको भी ज्वाइन करना है डिस्क्रिप्शन में एक एप्लीकेशन का लिंक है, BHU Pathshala play store पे अवेलेबल है, यू कैन डाउनलोड, एंड एक नंबर है उस पर व्हाट्सअप करके आप इंक्वायरीज कर सकते हो। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं हम लोग। यहाँ से देखो सबसे पहले arts and social sciences, arts में तो उन्होंने फिलअप किया नहीं है तो मैं सोशल ओपन करता हूँ क्योंकि सोशल में इन्होंने ओपन किया है। गो कर देते हैं, थोड़ा सा सर्कल घूमेगा और हम लोग इंतजार करते हैं। होपफुली इस बार जल्दी से ओपन हो जाए। मैं आपको एक बार फिर से इन्फॉर्म कर रहा हूँ कि इनका जो वेबसाइट है वो स्लो चल रहा है, तो कीप पेशेंस। ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या मांगा जा रहा है, मांगा जा रहा है परसेंटेज ऑफ क्वालिफाइंग बारहवीं का मांग, ये आपसे भी मांगा जाएगा। ध्यान देना कि ये जो यहाँ पे मांगा जा रहा है वो इंटर क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन मार्क्स है, यानी यहाँ पे इंटर का मतलब बारहवीं नहीं है, लेकिन यहाँ पे बारहवीं ही है ये, या फिर बारहवीं की इक्विवेलेंट जो आपका होगा। ओके, तो ध्यान दीजिएगा। अब यहाँ पे एक ग्लिचेज आपको देखने को मिला होगा। अभी कुछ देर पहले जब मैंने देखा था तो वहाँ पे टेन प्लस टू के मार्क्स मांग रहे थे, अभी फिर से मैंने जब रिफ्रेश किया तो नहीं मांग रहा है, क्योंकि इन्होंने देखो फिलअप कर दिया था। ठीक है, अब मैं नीचे जाके देखता हूँ तो इनके डॉक्यूमेंट्स सब अपलोडेड हैं, वो भी बहुत अच्छे से प्रॉपर वे में अपलोडेड हैं। ठीक है, अच्छा यहाँ पे कुछ बच्चे बार बार बोल रहे थे कि सर मेरा जो एनेक्सर है वो 2020 या 22 क्या शो कर रहा है, 21 शो कर रहा है, उससे कोई मतलब नहीं है। आप एनेक्सर में अपना आराम से जो चीज़ें बोली गई हैं उसको भर के यहाँ पे सबमिट कर दो, अपलोड कर दो। ठीक है, और ध्यान देना है यहाँ पे जो भी डॉक्यूमेंट्स होंगे सब जेपीजी फॉर्मेट में होंगे। जेपीजी कन्वर्ट करने का तरीका मैंने बताया था आपको। ठीक है, चलो अब प्रोसीड आगे चलते हैं। प्रोसीड कर दिया है, बहुत जल्द स्क्रीन पे आपका खुलने वाला है आगे का डैशबोर्ड। ओके, नेक्स्ट जो यहाँ पे डैशबोर्ड ओपन हुआ है वो हुआ है सेलेक्ट प्रेफरेंस एंट्री फॉर, यानी आपको regular plus paid seat for main campus और regular plus paid seat for RGSC and affiliated colleges किसका भरना है। तो आपको मैंने पहले ही दिखा दिया था स्क्रीन पे कि इन्होंने अपना मेन कैंपस का भरा है, अभी इनका एफिलेटेड का बाकी है। ध्यान देना, यहाँ पे एक बात मैं मेंशन कर रहा हूँ कि आपको प्रेफरेंसेस दोनों भरने हैं, यानी रेगुलर ऊपर वाला भी देखना है, नीचे रेगुलर एफिलेटेड कॉलेज का भी देखना है, ठीक है। अब हम लोग इनका पहला वाला क्लिक करते हैं, ओके, और यहाँ से कर देते हैं गो, जस्ट वेट। हाँ, यहाँ पे देखो ध्यान देना, कई बार आपको इस टाइप के भी फंक्शंस नज़र आएंगे, दिस पेज इजंट वर्किंग, या फिर एरर लिख देगा, या फिर वो लिख देता है एक 400 समथिंग करके लिखता है, मीन्स कई सारे ऐसे ब्लैंक पेजेस आ सकते हैं। सो गाइज प्लीज़ पेशेंस रखिएगा और ट्राई कीजिएगा। जैसा मैं यहाँ पे देखो फिर से ट्राई कर रहा हूँ, ओके, हाँ यहाँ पे कंटिन्यू करता हूँ मैं, जस्ट फिर से वो सर्कल घूम रहा है, ओके, अभी फिर से वो ओपन हो गया है। अब मैं फिर से स्क्रॉल करके नीचे जा रहा हूँ और यहाँ पे फिर से प्रोसीड कर दिया। होपफुली अभी एक बार आ जाए। अब हम लोग पहला देखते हैं इनका, अब गो करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ गया क्वालिफाइंग मार्क्स पूछ रहा है बारहवीं का, जैसा अभी कुछ देर पहले पूछा था ये, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग इनका मार्क्स डालेंगे। अब एक बार थोड़ा सा मैं रिफ्रेश करता हूँ पहले, क्योंकि मुझे लग रहा है इनका मार्क्स जो है ना वो ऑलरेडी रिफ्रेश नहीं, बैक करता हूँ, रुक जाओ। अब देखो कितनी सरप्राइजिंग बात मैं आपको दिखाने वाला हूँ। अभी आपने देखा होगा कि अभी डैशबोर्ड पे आ, आया था कि आप अपना मार्क्स डालिए, अभी मैंने रिफ्रेश किया तो वो हट गया, क्योंकि आप एक बार अगर कंप्लीट कर लेते हो ना तो फिर वो मार्क्स बार बार नहीं आता है, क्योंकि वो एडिटेबल मार्क्स नहीं है। वहाँ एक बार आप पुट कर दोगे तो फिर वो एरर नहीं, वो चेंज नहीं हो सकता है। लेकिन अभी बहुत सारे बच्चों ने उसकी गलती कर दी है, तो आपको मौका मिलेगा, ठीक है। तो पेशेंस रखना प्लीज़। अब हम लोग इनको देखो अच्छे से देखते हैं। ये है, इनका नाम है खुशी प्रिया, ठीक है, जिनका मार्क्स है 337, यानी 337 कितने में, 400 में, ठीक है। इनका परसेंटेज भी बहुत बढ़िया है, वो है 86%। हॉस्टल में इन्होंने एस किया है, आप लोग भी करना। अब हम लोग इनके कॉम्बिनेशन ऑर्डर्स को एक एक को करके देखते हैं। सबसे पहले इन्होंने प्रेफरेंस में भरा है पहला number geography, history and political science. वैसे इनका जब प्रेफरेंस फिलअप हो रहा था तो हमारी अच्छी खासी कन्वर्सेशन हुई इस प्रेफरेंस को लेके कि प्रेफरेंस जो है वो आ, क्या ऊपर भरना चाहिए। तो एक्चुअली इन्होंने कुछ प्रेफरेंसेस तो ऑलरेडी फिलअप किए हुए थे, कुछ प्रेफरेंसेस पर भी हमारी फिर डिस्कस हुई है कि आप उसको एडिट करिएगा। तो आप भी मेरी बात को सुनिए और आप भी एडिट करिएगा जैसा आपको लगे। पहला जो इन्होंने फिलअप किया हुआ है ज्योग्राफी एज ए ऑनर्स में लिया हुआ है, और उसके बाद साथ में इन्होंने लिया है सब्सिडरी सब्जेक्ट्स में हिस्ट्री एंड पॉलिटिकल साइंस। किस में लिया है? एफएमसी में। ऊपर के इनके 1 2 3 4 5, ऊपर के 5 प्रेफरेंसेज इनके मेन कैंपस में है, देन आफ्टर एमएमबी में है, फिर एफएमसी में है, फिर एमएमबी में, इस तरीके से इनकी पूरी सीरीज फॉलो हो रही है। अब देखो यहाँ पे इनसे मैंने जब पूछा कि आपने पहला प्रेफरेंसेज में geography, history and political science क्यों लिया, तो इनका आंसर था कि सर हमें यूपीएससी करना है। क्या करना है इनको? यूपीएससी करना है। ऑफ कोर्स यूपीएससी के लिए कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है, लेकिन मैं आपको यहाँ पे दो तीन पॉइंट्स बताता हूँ। यूपीएससी में आपको ध्यान देना है कि आपके जीएस पेपर होते हैं, लैंग्वेज पेपर होते हैं और आपका एक ऑप्शनल होता है। ये तीन बेसिक फैक्टर को अगर आप दिमाग में बैठाओगे तो आप यूपीएससी के अकॉर्डिंग बीएचयू में अच्छा सा एक कॉम्बिनेशन चूज कर सकते हो। बीएचयू के कॉम्बिनेशन चूज करने से पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि ये जो भी कॉम्बिनेशंस हैं, इसमें जो सब्जेक्ट्स हैं, वो कॉम्बिनेशन के सब्जेक्ट्स जो हैं वो यूपीएससी के सिलेबस से कितना ज़्यादा मैच करता है। तो इसका मैंने एक बार गूगल करके बहुत ही अच्छा डिटेलिंग निकाला। तो मैंने देखा कि ये तो नहीं पता कि सिलेबस कितना ज़्यादा मैच करता है, इट मीन्स करता है बट बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन जो बुक्स रिकमेंड किए जाते हैं, यानी ज्योग्राफी पढ़ने के लिए जो बुक्स रिकमेंड किए जाएंगे, हिस्ट्री पढ़ने के लिए जो बुक्स रिकमेंड किए जाएंगे, वो एक्चुअली यूपीएससी में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप ऐसे कॉम्बिनेशंस लेके अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली समझो कि आप यूपीएससी अब निकाल ही लोगे, क्योंकि यहाँ पे पेपर होता है सेमेस्टर्स, और आपको बता दूं कि जब एग्जाम का माहौल आता है तो आपका पूरा नशा उतर जाता है यूपीएससी का। फिर आपको बस एक ही चीज़ समझ में आता है कि अरे भाई कैसे भी करके दुहाई और दुहाई और मुझे पास करा दो माई। तो प्लीज़ दोस्तों आप इन सभी चीज़ों को अब जो मैं समझा रहा हूँ अच्छे से समझो, क्योंकि देखो मैं भी यहाँ पे स्टूडेंट्स हूँ और ऑलरेडी मेरे साथ ये सीन बहुत ज़्यादा होता है। मैं बहुत ज़्यादा मैनेज करता हूँ कि मैं वीडियोज़ भी बना रहा हूँ, यूट्यूब भी संभाल रहा हूँ, अपनी स्टडी भी संभाल रहा हूँ, बच्चों को भी पढ़ा रहा हूँ और कोचिंग भी चला रहा हूँ। तो ये मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट होता है, लेकिन मैं कोशिश करता रहता हूँ क्योंकि मेरे अंदर पोटेंशियल है, मैं खुद को बहुत अच्छा समझता हूँ कि मैं कर लूँगा। तो आप अगर ऐसा कर सको तो फिर आप ऐसे टास्क ले सकते हो। अब देखो geography, history and political science UPSC के लिए बेस्ट तो है, लेकिन ज्योग्राफी एक प्रैक्टिकल सब्जेक्ट भी है। हिस्ट्री में तीनों पार्ट्स आते हैं, इंक्लूडेड वर्ल्ड हिस्ट्री भी पढ़नी पड़ती है। पॉलिटिकल साइंस में ऑफ कोर्स अपने आप में एक बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट है और बहुत डीप स्टडी करनी पड़ेगी। अब मैं आपको ये कहना चाह रहा हूं कि आप अपने सेमेस्टर्स में यूपीएससी के बस बेसिस पे इन तीन अगर ऊपर के सब्जेक्ट्स को लेते हो तो काफ़ी ज़्यादा अपने पे बर्डन कर लेते हो। ऑफ कोर्स आपके ऑप्शनल, आपके जीएस पेपर में आपको हेल्प तो हो जाएगा, थोड़े हद तक हेल्प होगा, लेकिन मैं आपको बता दूं कि सेमेस्टर्स की पढ़ाई और यूपीएससी की पढ़ाई में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आएगा। राइटिंग प्रैक्टिस में मान सकता हूँ हो सकता है, बाकी आप बुक्स तो वही पढ़ने वाले हो, लेकिन दोस्तों आप ये नहीं तय कर सकते कि आपके ये सब्जेक्ट्स की पढ़ाई आपके यूपीएससी के लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल होने वाला है, बहुत ज़्यादा यूजफुल होने वाला है। ठीक है, तो मेरा मानना है कि कॉम्बिनेशन हमेशा बनाए जाने चाहिए एक लैंग्वेज पेपर के साथ। यानी वैसे आपके पास एक लैंग्वेज पेपर भी होगा, वैसे इन्होंने फिलअप किया होगा नीचे, देखो यहाँ पे लैंग्वेज फिलअप किया है, ठीक है, इंग्लिश पहले पे लिया है क्योंकि इनको पेपर जो यूपीएससी के देना है वो इंग्लिश में देना है, तो इसी बहाने इनकी थोड़ी प्रैक्टिस हो जाएगी राइटिंग की। फिर उन्होंने देन आफ्टर हिंदी लिया है, फिर संस्कृत लिया है और फलाना ढिमकाना लिया है।
और यहाँ पे एंसिलरी प्रेफरेंस भी भरना पड़ता है। एंसिलरी प्रेफरेंस का मतलब होता है जस्ट आपको एक सब्जेक्ट लेना है, इसमें बहुत ज़्यादा सीरियस मत हो जाना, वो बस एक सब्जेक्ट है और उसका पेपर देना रहता है, एक पेपर, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब है कि ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस अपने आप में एक अच्छा कॉम्बिनेशन तो है, लेकिन आपको नहीं लेना चाहिए क्योंकि ये तीनों के तीनों काफ़ी ज़्यादा बर्डन क्रिएट कर सकता है अगर आप साथ में कोई प्रिपरेशन लेके चलते हो। सपोज आपको बस यही पढ़ना है तो मुझे लग रहा है कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको यूपीएससी करना है तो आपको ध्यान देना कि अपनी प्रिपरेशन अलग से भी करनी पड़ेगी, टाइम आपको स्लॉट में डिवाइड करना पड़ेगा, अलग टाइम डिसाइड करना पड़ेगा। सो प्लीज़ दोस्तों, आपको ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस में एक कॉम्बिनेशन लैंग्वेज लाना चाहिए और एक अपने इंटरेस्ट के सब्जेक्ट्स रखना चाहिए और एक अपने कैरियर के अकॉर्डिंग रखना चाहिए। सेकंड इनका है ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री। देखो इकोनॉमिक्स जो है भाई अपने आप में हार्ड सब्जेक्ट्स है, अगर आप मैथ बैकग्राउंड से नहीं आते हो तो आप इकोनॉमिक्स तो लेना भी मत, मिलेगा भी नहीं। लेकिन उसके बावजूद बहुत सारे बच्चे ऐसे भी हैं, जैसे इनका तो कॉम्बिनेशन नहीं दिख रहा है, लेकिन कुछ कॉम्बिनेशंस ऐसे भी बच्चों बच्चे भर रहे हैं। आ, हाँ यहाँ वाला आ, आप देखो ट्वेंटी टू, 22 देखो, इकोनॉमिक्स, मैथमेटिक्स एंड स्टैटिक्स। भाई ये कॉम्बिनेशन मैं सच बता रहा हूँ BSC के बराबर है, ये समझ लेना। 22 कॉम्बिनेशन जो है, ये कॉम्बिनेशंस अगर आप लेते हो तो ये कॉम्बिनेशंस भाई पढ़ने में काफ़ी ज़्यादा हार्ड है। अगर आप मैथ में अच्छे नहीं हो तो आप अच्छा नहीं कर पाओ, क्योंकि इसमें देखो स्टैट्स भी मैथ वाला ही है, मैथमेटिक्स ऑलरेडी मैथ है, इकोनॉमिक्स में मैथ आता ही है, तो तीनों के तीनों मैथ वाले हैं, बैक लगने लगेंगे। अब यहाँ पे हम लोग कुछ और एग्जाम्पल देते हैं बाकी प्रेफरेंसेज का। Political science, economics and history, क्या है? Political science, economics and history. ये देखो पॉलिटिकल साइंस यूपीएससी के बच्चे जरूर रखें अपने आप में, क्योंकि पॉलिटी जो है ना वो आपके आगे आने वाले समय कई सारे आ, वे ओपन करेगा। जैसे कि मान लो कुछ बच्चों का यूजी के बाद लॉ करने का मन होगा तो वो पॉलिटिकल साइंस वहाँ उनके लिए यूजफुल हो जाता है। साथ में आपके ऑप्शनल्स पेपर के लिए प्रिपरेशन हो सकती है। जीएस पेपर में आपको पता ही है इंटरनेशनल रिलेशनशिप, पॉलिटिकल साइंस सब बहुत ज़्यादा आता ही है, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा। कुछ बच्चे जो बिहार से होंगे उनके लिए हिस्ट्री अच्छा एक ऑप्शन हो जाता है, वो हिस्ट्री को रख सकते हैं क्योंकि उनके स्टेट पीसीएस में हिस्ट्री का जीएस पेपर आता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं हर एक सब्जेक्ट को इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ आपको, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखो प्रेफरेंस नंबर फाइव में इन्होंने क्या फिलअप किया है, political science, history and sociology. देखो सोशोलॉजी जो है ना एक अच्छा सब्जेक्ट है और मुझे लगता है कि इसका सिलेबस जो है ना बाकी सब्जेक्ट्स के कंपेरिजन में थोड़ा सा कम है। तो अब इनका जो प्रेफरेंस नंबर फाइव है वो मुझे बहुत सेटिस्फाइंग लग रहा है as compare preference number one, UPSC के पर्पज से भी और टीचिंग पर्पज से भी। उसके बाद हम लोग सिक्स देखते हैं, geography, political science and history, ये एमएमबी में है, ठीक है। अब ये ज्योग्राफी, पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री तो भाई वही बात हो गई ना। अब आप अब पूछोगे कि सर आप बताओ कि हमें कौन सा लेना चाहिए, तो मेरा वीडियो तो बहुत सारे लोग देखेंगे, तो आप मेरे वीडियो से मेरा मेन मोटो निकालो, ये मत निकालो कि जो बोल रहे हैं सर वही फिलअप कर देना। अब मैं आपको बताता हूँ कि क्या प्रेफरेंस भरने का तरीका होना चाहिए। आपके पेपर में एक लैंग्वेज होना चाहिए, एक इंटरेस्ट सब्जेक्ट होना चाहिए और एक करियर सब्जेक्ट होना चाहिए। जैसे कि इनका है देखते हैं ना कौन सा इनका प्रेफरेंस थोड़ा सा अच्छा है। एक मिनट, ज्योग्राफी, इनके मार्क्स अच्छे हैं ना, इसलिए इन्होंने पूरे के पूरे सब्जेक्ट्स वाले ही प्रेफरेंसेस भरे हैं। सपोज कि इनका हम लोग चेक करते हैं, ये वाला देखो, psychology, political science and history. अच्छा, एक चीज़ ध्यान दे रहे होगे, ये अपने प्रेफरेंसेज में बार-बार पॉलिटिकल साइंस को रख रहे हैं, क्योंकि इनको पता है, इट मीन्स कि समझाया मैंने कि आप इन तीन सब्जेक्ट्स में से किसी को भी ऑनर्स बाद में बना सकते हो। सपोज कि अभी तो ये साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग अपना देख ले रहे हैं, क्योंकि भाई साइकोलॉजी और पॉलिटिकल साइंस और हिस्ट्री का कॉम्बिनेशन मिल रहा है, लेकिन पॉलिटिकल साइंस यहाँ फर्स्ट नंबर पे नहीं है, यानी ऑनर्स में नहीं है। दोस्तों ये ऑनर्स आपको लास्ट ईयर मिल भी सकता है अगर आप सेमेस्टर्स में अच्छा मार्क्स लाते हो तब। इसलिए ये साइकोलॉजी लेके पढ़ेंगे और बाद में तीसरे साल में पॉलिटिकल को फिर से अपना एज ऑनर्स बना लेंगे। तो ये तरीका भी आप अपना सकते हो। अब टीचिंग पर्पज के लिए हम लोग देखते हैं प्रेफरेंसेज। टीचिंग पर्पज के लिए देखो इन्होंने सो, आ, सोशल का प्रेफरेंसेज है। आर्ट्स में आप देखोगे कि बहुत सारे फॉरेन लैंग्वेजेज होते हैं, ठीक है। और ये मैंने जब लैंग्वेज की बात करी है तो ये तो सोशल का प्रेफरेंस था, इसमें लैंग्वेज नहीं आता है। लेकिन आपको यहाँ पे जब लैंग्वेज चूज करने का ऑप्शन मिलेगा तो मस्ट आप लैंग्वेज चूज करना पहले नंबर पे जिस लैंग्वेज में आपको यूपीएससी देना हो, ठीक है, जिससे कि आप अच्छी राइटिंग बना सको अपनी और अच्छी राइटिंग कर सको, उसकी प्रैक्टिस हो जाए। बाकी जो बच्चे, क्योंकि बच्चे मुझे पता है कि आर्ट्स और सोशल दोनों के कॉम्बिनेशन के फिलअप कराएंगे ही कराएंगे, इसीलिए मैं बता रहा हूँ कि आप जब प्रेफरेंस भरना तो उसमें लैंग्वेज भी रखना, जो बच्चे आर्ट्स वाले हैं, ठीक है, क्योंकि खुद देखो अभी शाम में आज ये आर्ट्स का भी फिलअप करेंगे ही करेंगी, तो हर कोई बच्चा अपना हर जगह बेनिफिट्स देख रहा है, वो आर्ट्स में भी जा रहा है, सोशल में भी जा रहा है। इसीलिए मैं आपको बोलता रहता हूँ कि सीटें देखो अच्छी खासी हैं और आपको मौका मिलेगा एडमिशन का, इसलिए कोई होप नहीं खोएगा। प्रेफरेंसेज पूरा फिलअप करना और एफिलेटेड का भी फिलअप करना, और जैसे ही आएगा पेमेंट करके पहले आप फ्री हो जाना, बाद में मैं प्रोसेस बताऊंगा, ठीक है। BHU Pathshala के वीडियो देखोगे तो टेंशन नहीं होगा। अब देखो हम लोग इनका एक प्रेफरेंस उठाते हैं, ऊपर का एक ये वाला political science, history and sociology, अपने आप में गुड प्रेफरेंसेस मैंने इनको बता ही दिया। इकोनॉमिक्स, मैथमेटिक्स, स्टैट्स, प्लीज़ ऐसे कॉम्बिनेशन से थोड़ा बचिएगा क्योंकि इसमें मेहनत ज़्यादा हो जाता है। अब हम लोग थोड़ा सा देखते हैं कि टीचिंग पर्पस है। टीचिंग पर्पस से सबसे पहले तो टीचिंग आप किस सब्जेक्ट्स में करोगे जिसमें आपकी बहुत ज़्यादा पसंद हो। अब कोई हिस्ट्री का टीचर बनना चाहता है तो ज्योग्राफी लेके तो नहीं पढ़ेगा ना भाई, ये बात है। तो प्लीज़ आप लोग अपने टीचिंग पर्पज के लिए सबसे पहले तो कोर में, कोर का मतलब होता है कि ये तीन सब्जेक्ट्स का कोर बोला जाता है, इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री और ज्योग्राफी। ऐसे जितने भी, चाहे इकोनॉमिक्स, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, यानी जो तीन तीन सब्जेक्ट्स के कॉम्बिनेशन है इसको कोर सब्जेक्ट्स बोला जाता है। इस कोर कॉम्बिनेशन सब्जेक्ट्स को कभी भी आप ऑनर्स बना सकते हो, यानी लास्ट ईयर में बना सकते हो, ठीक है, ठीक है। तो आपकी इस कोर सब्जेक्ट्स में आपका वो पसंदीदा सब्जेक्ट्स होना चाहिए जिससे आप टीचर बनना चाहते हो, ठीक है। तो प्लीज़ अब आप, मैं बात करता हूँ वनडे एग्जाम के लिए। वनडे एग्जाम के लिए देखो क्या है ना, सबसे पहले अपने प्रेफरेंसेज में लोग अच्छे सब्जेक्ट्स रखो, यानी आ, हिस्ट्री रख लो एक, बाकी का नॉर्मल रख लो, साइकोलॉजी और सोशोलॉजी रख लो, ठीक है। या फिर जिनको बाद में मैनेजमेंट में जाना है, जैसे सपोज किसी को, अ, एम बी ए करना है तो वो इकोनॉमिक्स लेके अभी से पढ़े। मतलब अभी से ये डिसाइड कर लो, यहाँ पे ये डिसाइड कर लो कि फ्यूचर किस में ले जाना है, मैनेजमेंट में ले जाना है तो प्लीज़ आप मैनेजमेंट के सब्जेक्ट्स यहाँ पे रखना। अगर आपको टीचिंग में जाना है तो अपने फेवरेट सब्जेक्ट्स रखना। अगर आपको यूपीएससी में जाना है तो यूपीएससी के ये कॉम्बिनेशंस ऊपर जैसे इन्होंने फिलअप किया ऐसे फिलअप करना। लेकिन आर्ट्स में जाते हो तो एक अपना लैंग्वेज रख लेना, ठीक है। तो इस तरीके से कॉम्बिनेशंस अगर आप बनाते हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। अभी ये प्रेफरेंसेस मैंने सोशल का खोला हुआ है, इसीलिए मैं आपको अभी वो, अ, जो पैकेज वाला प्रेफरेंस है नहीं बता पा रहा हूँ, यानी जिसमें पैसा आपको बहुत सारा मिल सकता है, आर्ट्स में वो है फॉरेन लैंग्वेजेज वाला, तो वो मैं आपको किसी दूसरे वीडियो में बता दूंगा। तो अभी इस वीडियो में इतना ही, बाकी नेक्स्ट वीडियो के लिए आप कमेंट कर देना तो मैं आपको बता दूंगा कि नेक्स्ट वीडियो, अ, में आपको वो कॉम्बिनेशंस कौन-कौन से हैं जो आपको फिलअप करने चाहिए, ठीक है। तो please everyone do like and do subscribe this channel, like this video, मुस्कुराते रहें और खुश रहें। ओके, प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना।